दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग ग्यारह, जिसमें हम मुगलकालीन कला और साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। ये वीडियो विशेष रूप से TGT PGT, government inter college प्रवक्ता, government degree college, LT grade, NET-JRF इतिहास के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, मध्यकालीन भारत का इतिहास, मुगलकालीन कला और साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, आइए देखते हैं क्या है। प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसने कश्मीर में शालीमार और निशात बाग की नींव रखी थी? ऑप्शन है आपके अकबर, जहांगीर, शाहजहां और नूरजहां। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी जहांगीर। दोस्तों कश्मीर में शालीमार बाग और निशात बाग की स्थापना जहांगीर ने की थी। दोस्तों जहांगीर को स्थापत्य कला के स्थान पर चित्रकला और बगीचे लगाने का शौक था। जहांगीर ने कश्मीर में शालीमार बाग और निशात बाग की नींव रखी थी। अगला प्रश्न है कि मुगल वंश की निम्नलिखित में से किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से उस्ताद ईसा संबंधित हैं? तो सही उत्तर है दोस्तों ताजमहल। उस्ताद ईसा मुगलकालीन वास्तुकार थे जिन्हें प्रायः ताजमहल का प्रधान वास्तुकार बताया जाता है। तो याद रखिएगा उस्ताद ईसा जो मुगल काल के प्रमुख वास्तुकला विशेषज्ञ थे, इनको ताजमहल का वास्तुकार माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन वीणा का एक कुशल वादक था? ऑप्शन है शाहजहां, जहांगीर, अकबर या फिर औरंगजेब। तो सही उत्तर है दोस्तों औरंगजेब। औरंगजेब संगीत को इस्लाम विरोधी मानता था और उस पर पाबंदी भी लगाया था, लेकिन भारतीय शास्त्रीय संगीत पर सर्वाधिक पुस्तकें उसी के काल में लिखी गईं और वह स्वयं एक कुशल वीणा वादक था दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, औरंगजेब निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? तो आप जानते हैं कि औरंगजेब दोस्तों ये वीणा बजाता था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को उनकी निर्माण तिथि के क्रम में व्यवस्थित कीजिए और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन कीजिए। आगरा का किला, इसके अलावा दिल्ली का लाल किला, कुतुब मीनार और ताजमहल। दोस्तों कुतुब मीनार का निर्माण कार्य कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था और इसे इल्तुतमिश ने पूरा करवाया। उसके बाद दोस्तों देखा जाए तो दूसरी इमारत जो है आगरा के किले का निर्माण अकबर के शासनकाल में उसके प्रधान कारीगर कासिम खां की देखरेख में हुआ और शाहजहां के काल में दिल्ली में लाल किले का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ और ताजमहल इसमें भारतीय, ईरानी और मध्य एशियाई वास्तुकला का संतुलित समन्वय दिखाई पड़ता है। तो सबसे पहले आपका देखिए कुतुब मीनार हो जाएगा, उसके बाद आगरा का किला, फिर आएगा आपका दिल्ली का लाल किला और उसके बाद सबसे लास्ट में ताजमहल। तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है दोस्तों, आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों लंदन से बड़े हैं, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है इतिहासकार राल्फ फिच। दोस्तों राल्फ फिच का कहना था कि Agra and Fatehpur Sikri are two very great cities, either of them much greater than London and very populous populous. तो सही उत्तर है आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों लंदन से बड़े हैं, ये कथन दोस्तों राल्फ फिच का है। अगला प्रश्न देखिए, शालीमार बाग किसने बनवाया था? आप जानते हैं शालीमार बाग और निशात बाग ये जहांगीर का बनवाया हुआ है। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है आपको बताना है। तो देखिए बाबर अकबर मकबरा, इसमें आपको शासक और उनके मकबरे से संबंधित है। बाबर का मकबरा ये दोस्तों आप याद रखिएगा, बाबुल का बाबर का मकबरा काबुल में है, अफगानिस्तान में या सिकंदरा में नहीं। अकबर का मकबरा दोस्तों, अकबर का मकबरा सिकंदरा आगरा में है। अकबर का मकबरा सिकंदरा आगरा में है, खुसरो बाग में नहीं। और जहांगीर दोस्तों, जहांगीर का मकबरा लाहौर में है। देखिए ये चार बाग में नहीं है। इसके अलावा औरंगजेब का मकबरा भारत के महाराष्ट्र राज्य के खुलदाबाद में है, इसलिए केवल ऑप्शन डी आपका सही है। तो याद रखिएगा अकबर का मकबरा दोस्तों ये सिकंदरा आगरा में है, बाबर का मकबरा काबुल अफगानिस्तान में है और जहांगीर का लाहौर में है। अगला प्रश्न देखते हैं, मुगल स्मारक के किस भाग में मेहराब पाए जाते हैं? ऑप्शन है मीनार, किले के चारों ओर की दीवारें, गुंबज और मुख्य द्वार। तो सही उत्तर है मुगल स्मारक के मुख्य द्वार पर मेहराब पाए जाते हैं और मेहराब मुख्यतः द्वार के ऊपर अर्धमंडलाकार बनाया हुआ भाग होता था। अकबर कालीन इमारतों में मेहराबी और शहतीरी शैली का समान अनुपात में प्रयोग मिलता है। तो याद रखिएगा मुगल स्मारक के मुख्य द्वार में मेहराब पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जोधाबाई महल कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो सही उत्तर है जोधाबाई महल फतेहपुर सीकरी में स्थित है और जोधाबाई महल फतेहपुर सीकरी का सबसे बड़ा महल है। कुछ अन्य तक तथ्य देखते हैं दोस्तों, तुर्की सुल्ताना का महल इतना सुंदर था कि पर्सी ब्राउन ने उसे स्थापत्य कला का मोती कहा है। संगमरमर द्वारा निर्मित जामी मस्जिद को फतेहपुर का गौरव कहा जाता है। फर्ग्यूसन ने इसे पत्थर में रूमानी कथा के रूप में प्रशंसित किया है और फर्ग्यूसन ने कहा है कि फतेहपुर सीकरी किसी महान व्यक्ति के मस्तिष्क का प्रतिबिंब है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुगल काल में चित्रकला का आरंभ किसने किया था? तो सही उत्तर है मुगल काल में चित्रकला का आरंभ हुमायूं के द्वारा किया गया। याद रखिएगा ये प्रश्न जीएस में भी कई बार पूछा है कि मुगल कालीन चित्रकला की शुरुआत किसके काल में हुई थी, तो ये हुमायूं के समय काल में हुई थी। और अपने फारस और अफगानिस्तान में निर्वासन के काल में उसने मीर सैयद अली और अब्दुस समद नामक दो पारसी चित्रकारों की सेवाएं प्राप्त की, जिनके द्वारा ही मुगल चित्रकला की शुरुआत हुई थी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे दोहरे गुंबद का प्राचीनतम उदाहरण माना जाता है? सही उत्तर है दोस्तों हुमायूं का मकबरा जो दिल्ली में स्थित है, ये दोस्तों दोहरे गुंबद का प्राचीनतम उदाहरण माना जाता है। हुमायूं का मकबरा मुगल काल और अकबर के शासनकाल में बनी पहली इमारत है। इसका निर्माण हुमायूं की प्रिय पत्नी हाजी बेगम ने अपने देख रेख में करवाया था और ये मकबरा भारतीय रूप में ईरानी शैली पर आधारित स्थापत्य कला का सुंदर उदाहरण है। दोस्तों हुमायूं के मकबरे का नक्काशी फारसी शिल्पकार मिराक मिर्जा गियास ने तैयार किया था और पर्सी ब्राउन इसे ईरानी कल्पना की भारतीय व्याख्या कहते हैं। और डॉक्टर कानूनगो का मानना है हुमायूं के मकबरे के बारे में कि ये बाहर से मुस्लिम और अंदर से जो है दोस्तों, बाहर से मुस्लिम और अंदर से हिंदू जो है इसका प्रतिबिंब है, हिंदू है। अगला प्रश्न है कि देखिए तानसेन ने किस संगीत शैली वाद्य यंत्र का आविष्कार किया है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है तानसेन ने जो है रुद्रवीणा वाद्य यंत्र का आविष्कार किया था। तानसेन अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतज्ञ था और वो अकबर के नवरत्नों में से एक थे। अकबर के दरबार में आने से पूर्व तानसेन रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में था। अकबर ने उसे कंठाभरण बाड़ी विलास के नाम से जो है उसको उपाधि दी थी और उसके द्वारा सृजित रागों में मियाँ की तोड़ी, मियाँ की मल्हार, मियाँ की सारंग और दरबारी कान्हरा प्रमुख हैं। दोस्तों अपने अंतिम समय में तानसेन ने ग्वालियर के प्रमुख सूफी संत मोहम्मद गौस की शिष्यता ग्रहण की और मोहम्मद गौस से ही उसने ईरानी संगीत की शिक्षा प्राप्त की और तानसेन का वास्तविक नाम रामतनु पांडे था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस किले का निर्माण अकबर द्वारा नहीं कराया गया था? आगरे का किला, लाहौर का किला, इलाहाबाद का किला और दिल्ली का किला। तो सही उत्तर है दिल्ली का किला। दोस्तों अकबर ने आगरा, लाहौर और इलाहाबाद के किलों का निर्माण कराया था, लेकिन दिल्ली के किले का निर्माण अकबर ने नहीं बल्कि शाहजहां ने करवाया था। अगला प्रश्न देखते हैं कि अकबर द्वारा कौन सा भवन फतेहपुर सीकरी में निर्मित नहीं है। ऑप्शन देखिए, दीवाने आम, पंचमहल, दीवाने खास और शीश महल। तो सही उत्तर है दोस्तों शीश महल। आगरा से 36 किलोमीटर की दूरी पर सीकरी नामक गांव स्थित था और यहीं सूफी संत शेख सलीम चिश्ती रहा करते थे, जिनके दर्शन के लिए अकबर प्राय सीकरी जाया करता था और अकबर द्वारा बनवाई गई श्रेष्ठतम इमारतें यहीं स्थित हैं। यहाँ स्थित प्रमुख इमारतों में दीवाने आम, दीवाने खास, कोषागार, ज्योतिषी की बैठक, पंचमहल, खास महल, तुर्की सुल्ताना की कोठी, जोधाबाई का महल, हवा महल, मरियम की कोठी, बीरबल की कोठी हैं। तुर्की सुल्ताना का महल इतना सुंदर है कि पर्सी ब्राउन ने उसे स्थापत्य कला का मोती कहा है। तो दोस्तों शीश महल जो है फतेहपुर सीकरी में निर्मित नहीं है।
अगला प्रश्न देखते हैं, अकबर कालीन किस भवन को स्थापत्य योजना को बौद्ध स्थापत्य से प्रेरणा मिली थी? तो सही उत्तर है दोस्तों फतेहपुर सीकरी का पंचमहल और सिकंदरा में अकबर का मकबरा। इन दोनों ही यानी ऑप्शन सी उपर्युक्त ए और बी दोनों को जो है इस स्थापत्य योजना को बौद्ध स्थापत्य से प्रेरणा मिली थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो हमने शुरू में ही बताया कि अकबर का मकबरा सिकंदरा आगरा में स्थित है और ये मकबरा जहांगीर के काल में निर्मित सबसे सुंदर भवन है। ये आगरा से पाँच मील दूर सिकंदरा नामक गांव में है, जिसे सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने नाम पर बसाया था। अकबर ने इसका नाम बाहिस्ताबाद रखा था। दोस्तों अकबर के मकबरे में पांच मंजिल हैं। पहली मंजिल पर बनी कब्र असली है और उसके ऊपर की मंजिल पर बनी हुई कब्रें नकली हैं। कब्र के सिरहाने अल्लाहू अकबर यानी ईश्वर महान है और पैरों की तरफ जला जल्ले जलालहू उसके गौरव में वृद्धि हो खुदा हुआ है और कब्र के चारों ओर ईश्वर के निन्यानवे नाम अरबी में खुदे हुए हैं। दोस्तों ये प्रश्न कई बार पूछा है कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है, तो आप जानते हैं अकबर का मकबरा सिकंदरा में स्थित है। अगला प्रश्न है कि मुगल काल में वह कौन सी पहली इमारत है जो पूर्णतः संगमरमर से बनी थी? तो सही उत्तर है एतमादुद्दौला का मकबरा। दोस्तों एतमादुद्दौला का मकबरा ये नूरजहां ने 1622 से 28 के बीच अपने पिता की मृत्यु के बाद बनवाया था और ये आगरा में यमुना नदी के तट पर स्थित एक अत्यंत अलंकारिक इमारत है। मुख्य मकबरा श्वेत संगमरमर का है। इस मकबरे में अपना विशिष्ट स्थान है। ये पहली कृति है जो पूरी तरह से संगमरमर से बनाई गई है। तो याद रखिएगा मुगल काल में एतमादुद्दौला का मकबरा पहली जो है महत्वपूर्ण स्थापत्य कला का नमूना है जो पूरी तरह से संगमरमर से बना है। अगला प्रश्न है एतमादुद्दौला का मकबरा या आगरा का एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया? तो सही उत्तर है दोस्तों नूरजहां ने एतमादुद्दौला का मकबरा बनवाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों एतमादुद्दौला का मकबरा कब बनवाया गया था? तो सही उत्तर है जहांगीर के समय। दोस्तों एतमादुद्दौला का मकबरा नूरजहां द्वारा 1622 से 28 के बीच जहांगीर के शासनकाल में बनवाया गया और ये संगमरमर से निर्मित पहली जो है कृति है और इसमें गुदाई और संगमरमर के अलावा पित्रा दुरा का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है पिट्रा ड्यूरा नामक सजावट की विधि मुगल इमारतों में किसके शासनकाल के दौरान इस्तेमाल की जाने लगी थी? तो सही उत्तर है जहांगीर के शासनकाल में। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक प्रत्यक्षदर्शी ने भारत के किस इमारत से उत्प्रेरित होकर कहा था कि उसे जन्नत से धरती पर उतारा गया है? तो ये किस इमारत के बारे में कहा गया है? तो सही उत्तर है दोस्तों ताजमहल। ताजमहल के बारे में किसी ने कहा था कि उसे जन्नत से धरती पर उतारा गया है। अगला प्रश्न सूची एक का सूची दो से मिलान कराना है। देखिए इसमें आपको बताना है कि सासाराम का मकबरा, तो आप जानते हैं दोस्तों सासाराम का मकबरा जो है ये शेर शाह सूरी का मकबरा है जो कि बिहार के सासाराम में है। फतेहपुर सीकरी, दोस्तों फतेहपुर सीकरी में अकबर का मकबरा है। देखिए ये अकबर के द्वारा बनवाया गया था। फतेहपुर सीकरी से थोड़ी ही दूरी पर सिकंदरा में अकबर का मकबरा है। जामा मस्जिद, ये इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था और चार मीनार मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने इसका निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुगलकालीन वास्तुकला के बारे में किसने कहा कि मुगल काल भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्मकाल है जो प्रकाश और उर्वरा का प्रतीक माना जाता है? तो सही उत्तर है पर्सी ब्राउन। पर्सी ब्राउन ने मुगलकालीन वास्तुकला के बारे में कहा है कि मुगल काल भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्मकाल है जो प्रकाश और उर्वरा का प्रतीक माना जाता है। दोस्तों स्मिथ, स्मिथ एक इतिहासकार हैं, उन्होंने मुगलकालीन वास्तुकला को कला की रानी कहा है। हुमायूं के मकबरे को ताजमहल का पूर्वगामी भी कहा जाता है और दिल्ली में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। दोस्तों अगला प्रश्न है सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। तो आइए देखते हैं। अलाई दरवाज़ा दिल्ली, इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवाया गया था। बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में इसका निर्माण करवाया था। मोती मस्जिद आगरा, इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। और एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में, जिसको नूरजहां ने अपने पिता के मकबरे के रूप में बनवाया था। अगला प्रश्न है, देखिए आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो सही उत्तर है दोस्तों आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। अगला प्रश्न है, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस इमारत का निर्माण करवाया था? ऑप्शन है बादशाही मस्जिद लाहौर, बीबी का मकबरा औरंगाबाद, मोती मस्जिद आगरा और मोती मस्जिद दिल्ली। तो सही उत्तर है मोती मस्जिद आगरा। देखिए शाहजहां ने मोती मस्जिद आगरा का निर्माण करवाया था, जबकि बीबी का मकबरा औरंगजेब द्वारा और मोती मस्जिद, देखिए दोस्तों मोती मस्जिद जो दिल्ली में स्थित है, इसका निर्माण भी औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। अगला प्रश्न है, चित्रकला की किस शैली को निहाल चंद ने समृद्ध किया था? ऑप्शन है, देखिए ऑप्शन है आपके बूंदी, गुलेर, किशनगढ़ या कोटा। तो सही उत्तर है निहाल चंद ने किशनगढ़ शैली को अपने श्रृंगारिक चित्रों के लिए जो है इसको प्रसिद्ध कर दिया था। और राजस्थान की किशनगढ़ चित्रकला शैली ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस पर मुगल कला का भी प्रभाव है और इस शैली में चित्रों की अभिव्यक्ति गहराई बहुत अधिक है। और दोस्तों किशनगढ़ शैली के मुख्य कलाकारों में अमीर चंद, छोटू, भवानी दास, निहाल चंद, सीताराम आदि हैं। और ये शैली दरबार तक सीमित रही, फिर भी अनेक विषयों का चित्रण हुआ जैसे राधा कृष्ण, नायिका भेद, गीत गोविंद आदि।
अब आइए देखते हैं दोस्तों कला के बाद मुगलकालीन साहित्यिक रचनाओं के संबंध में। दोस्तों कला और साहित्य दोनों ही किसी काल के लिए जो है महत्वपूर्ण जो है स्तंभ होते हैं कि उस कला की जो सांस्कृतिक विशेषता या सांस्कृतिक विकास को दर्शाते हैं। तो हमने कला के बारे में पढ़ लिया, अब आइए साहित्य के बारे में जानते हैं। मुगलकालीन साहित्यिक रचनाओं से संबंधित जो पहला प्रश्न है देखते हैं। फतवा ए आलमगीरी के नाम से इस्लामिक कानूनों का पूर्ण रूप से वर्णन मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस शासक की आज्ञा से लिपिबद्ध किया गया था? तो सही उत्तर है औरंगजेब। दोस्तों फतवा ए आलमगीरी नामक ऐतिहासिक ग्रंथ जो है ये मुगल बादशाह औरंगजेब के शासनकाल में विधिवेत्ताओं के एक दल द्वारा तैयार किया गया था और औरंगजेब की फतवा ए आलमगीरी में जिहाद की बढ़ चढ़कर चर्चा की गई है। तो याद रखिएगा फतवा ए आलमगीरी औरंगजेब के शासनकाल में उसकी आज्ञा से जो है इसका संकलन किया गया था। अगला प्रश्न है किसके शासनकाल के अंतर्गत शेख अब्दुल एक मुहद्दिस देहलवी के धार्मिक विद्वान थे? तो सही उत्तर है जहांगीर के शासनकाल में। दोस्तों जहांगीर और शाहजहां के शासनकाल में शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अरबी और फारसी का प्रमुख धार्मिक विद्वान था। अगला प्रश्न है, आपको बताना है कि कौन सा युग्म यानी कौन सा लेखक और रचना सही ढंग से मेल नहीं बैठता है। दोस्तों जिया नक्सवी तूतीनामा, जिया नक्सवी की रचना तूतीनामा है, सही है। अब्दुल वाहिद बिलग्रामी की रचना हकीक ए हिंदी है। हुसैन शाह का मन कुतूहल नहीं है और अमीर खुसरो की खालिक वारी है। दोस्तों ग्वालियर का राजा मान सिंह तोमर संगीत शास्त्र का विद्वान था, उसने मान कौतूहल नामक ग्रंथ की रचना की थी। तो याद रखिए मान कौतूहल ये मान सिंह तोमर की रचना है, तो न कि हुसैन शाह कौतूहल। तो ऑप्शन सी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुगल काल के दौरान पर्सियन में साहित्यिक कुशलता प्राप्त करने वाला प्रथम हिंदू कौन था, आपको बताना है। ऑप्शन है चंद्रभान, भूपत राय, जसवंत राय मुंशी या मधुसूदन मिश्र। तो सही उत्तर है चंद्रभान। दोस्तों मध्यकाल के दौरान पर्शियन में साहित्यिक कुशलता प्राप्त करने वाला पहला हिंदू चंद्रभान था। ये एक कुशल फारसी लेखक था जिसने फारसी का हिंदी में अनुवाद करने की परंपरा को शुरू किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अकबर के आदेश से लिखे गए मौलिक ग्रंथ थे? आपको बताना है कि अकबर के आदेश से लिखे गए मौलिक ग्रंथ कौन थे। ऑप्शन देखिए, तारीख अल्फी, अकबरनामा, आईने अकबरी या उपरोक्त सभी। तो सही उत्तर है दोस्तों उपरोक्त सभी। तारीख अल्फी, अकबरनामा और आईने अकबरी तीनों ग्रंथ अकबर के आदेश से लिखे गए थे।
अगला प्रश्न देखते हैं, अमल ए सालेह का लेखक कौन था? तो सही उत्तर है अमल ए सालेह का लेखक मोहम्मद सालेह था। पादशाहनामा के लेखक कौन थे दोस्तों? तो सही उत्तर है पादशाहनामा के लेखक जो हैं मोहम्मद अमीन कजवीनी थे। याद रखिएगा, मोहम्मद अमीन कजवीनी को शाहजहां ने अपने शासन के आठवें वर्ष में अपने शासनकाल का इतिहास लिखने का आदेश दिया और कजवीनी को दो वर्ष के बाद शाहजहां ने इतिहास लिखने से रोक दिया और उस कार्य को करने के लिए अब्दुल हमीद लाहौरी को नियुक्त किया गया और अब्दुल हमीद ने भी अपने ग्रंथ का नाम पादशाहनामा ही रखा। इसके अलावा तीसरे पादशाहनामा को मोहम्मद वारिस ने लिखा था। अगला प्रश्न है, मुगल शाहजादी जिसने दिल्ली में एक पुस्तकालय यानी बैतुल उलूम की स्थापना की थी वो कौन थी? ऑप्शन देखिए, मेहरुन्निसा, हाजी बेगम, जेबुन्निसा या फिर जहां आरा। तो सही उत्तर है जेबुन्निसा। दोस्तों जेबुन्निसा जो है ये औरंगजेब की पुत्री थी और जिसे विद्रोही शाहजादे अकबर के साथ पत्र व्यवहार करने के कारण सोलह सौ उन्यासी में निर्वासित कर दिल्ली भेज दिया गया था। उसने दिल्ली में एक पुस्तकालय बैतुल उल उलूम की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका की रचना किसने की थी? तो दोस्तों प्रेम वाटिका की रचना रसखान के द्वारा की गई है और इसमें उन्होंने कृष्ण के जीवन को पंक्तिबद्ध किया है। इसके अलावा सुजान रसखान भी इनकी प्रसिद्ध कृति है। अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी? तो सही उत्तर है राजा बीरबल। दोस्तों अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय की उपाधि दी थी। और दोस्तों बीरबल का असली नाम क्या था आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो आपको बताना है बीरबल का वास्तविक नाम क्या था। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक फारसी में लिखी गई है? तो सही उत्तर है हस्त बिहिस्त। दोस्तों हस्त बिहिस्त ये फारसी भाषा में लिखी गई है, इसके लेखक अमीर खुसरो हैं। बाबरनामा या तुज़ुक-ए-बाबरी तुर्की भाषा में लिखी गई है और ये बाबर की आत्मकथा है। किताबुल हिंद अल-बरूनी द्वारा लिखी गई है अरबी भाषा में और इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत रहला भी अरबी भाषा में लिखा गया है। अगला प्रश्न है दास्ताने मजाहिब। दास्ताने मजाहिब जो अकबर के दीन इलाही की चर्चा करता है उसका लेखक कौन था? तो सही उत्तर है दोस्तों मोहसिन फानी। दास्ताने मजाहिब या दबिस्ताने मजाहिब जो अकबर के दीन इलाही की चर्चा करता था कर, करता है उसका लेखक मोहसिन फानी था। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध इतिहासकार सुजान राय किसके शासनकाल में था? आपको बताना है। तो सही उत्तर है प्रसिद्ध इतिहासकार सुजान राय औरंगजेब के शासनकाल में था और उसने खुलासत उल तवारीख की रचना की थी और सुजान राय ने यह पुस्तक औरंगजेब के शासनकाल के चालीसवें वर्ष यानी सोलह सौ पंचानवे में लिखी थी।
अगला प्रश्न है, तुहफतुल हिंद की रचना किस विषय से संबंधित है? तो सही उत्तर है तुहफतुल हिंद जो है ये संगीत से संबंधित रचना है। और दोस्तों ये पुस्तक औरंगजेब के शासनकाल में मिर्जा मोहम्मद द्वारा लिखी गई थी। तो याद रखिएगा, तुहफतुल हिंद संगीत पर लिखी गई रचना है और औरंगजेब के शासनकाल में मिर्जा मोहम्मद के द्वारा ये लिखी गई थी। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन कीजिए। दोस्तों तबकात ए अकबरी ये निजामुद्दीन अहमद की रचना है। तबकात ए नासिरी दोस्तों मिन्हाज उस सिराज की रचना है। इसके अलावा तारीख़ फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी की रचना है और तारीख़ अल्फ़ी ये मुल्ला अहमद की रचना है। तो इस आधार पर सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है आपको बताना है। तो देखिए मार्को पोलो महमूद गजनवी ये सही नहीं है और इसके अलावा सर थॉमस रो औरंगजेब ये भी सही नहीं है, फादर मानसरेट अकबर ये सही है और टेर-, ट्रेवर्नियर जहांगीर ये भी नहीं सही है। दोस्तों मार्को पोलो जो है ये महमूद गजनवी के दरबार में अलबरूनी और फिरदौसी रहते थे, मार्को पोलो नहीं। मार्को पोलो तेरहवीं सदी में भारत की यात्रा पर आया था। इसके अलावा सर थॉमस रो एक अंग्रेज यात्री था जो जहांगीर के दरबार में आया था। थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आया था और ट्रेवर्नियर एक जौहरी था जो शाहजहां के शासनकाल में आया था, जबकि फादर मानसरेट अकबर के दरबार में आने वाला एक ईसाई पादरी था। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए। तो देखिए फुतुहात ए आलमगीरी ये ईश्वर दास नागर की रचना है। मासिर ए आलमगीरी दोस्तों साकी मुश्ताक खां ने इसको लिखा है। आलमगीर नामा इसकी रचना मोहम्मद काजिम ने की है और मुंतखब उल लुबाब ये खाफी खां द्वारा लिखी गई है। तो याद रखिएगा और इसके आधार पर सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बाबर की आत्मकथा तुजके बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? अभी अभी हमने चर्चा किया है, तुजके बाबरी जो है बाबर की आत्मकथा है जो कि तुर्की भाषा में लिखी गई है। और बाबर ने अपनी आत्मकथा में जिन दो हिंदू राज्यों का उल्लेख किया है उसमें एक विजयनगर है और दूसरा मेवाड़। बाबर लिखता है कि जब हम लोग काबुल में थे तो राणा सांगा ने उपस्थित होकर उसकी ओर से निष्ठा प्रदर्शित की थी और यह निश्चय किया था कि सम्मानित बादशाह इस ओर से दिल्ली के समीप पहुंच जाए तो मैं यानी राणा सांगा इस ओर से आगरा पर आक्रमण कर दूं। तुर्की भाषा में बाबर द्वारा लिखित यह ग्रंथ संसार की श्रेष्ठतम आत्मकथाओं में स्थान रखता है और अकबर ने अब्दुल रहीम खान खाना द्वारा बाबरनामा का फारसी में रूपांतरण करवाया और इसके अतिरिक्त बाबर द्वारा पद्य रचनाओं का संकलन दीवान में किया गया है जो तुर्की पद्य में श्रेष्ठ स्थान रखता है।
अगला प्रश्न कई बार पूछा है कि बाबर द्वारा किस भाषा में तुझके बाबरी लिखी गई? तो तुर्की भाषा में। और तुर्की भाषा तुझके बाबरी का फारसी में अनुवाद किसके द्वारा करवाया किया गया था? तो सही उत्तर है अब्दुल रहीम खान खाना के द्वारा। ये प्रश्न दोस्तों, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुझके बाबरी किस भाषा में लिखी है? तो तुर्की भाषा में कई बार पूछा गया है। और तुझके बाबरी का लेखक कौन था? तो बाबर की आत्मकथा है, इसलिए लेखक भी बाबर होगा। बाबर ने अपनी आत्मकथा संस्मरण को किस भाषा में लिखा है? तो सही उत्तर है दोस्तों, बाबर ने अपनी आत्मकथा संस्मरण को जो है ये तुर्की भाषा में लिखा है। अगला प्रश्न है, अबुल फजल ने अकबरनामा पूरा किया था कितने वर्षों में? तो सही उत्तर है सात वर्षों में। सेवन ईयर्स में अकबरनामा जो है अबुल फजल के द्वारा लिखा गया और ये पुस्तक तीन जिल्दों में बटी है। इसकी आखिरी जिल्द आईने अकबरी है और ये पुस्तक अकबर के समय काल के शासन प्रणाली, मुगल आर्थिक जीवन का महत्वपूर्ण स्रोत है। अगला प्रश्न है, अकबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? तो सही उत्तर है अकबरनामा फारसी भाषा में लिखा गया है और इसमें तीन भाग हैं जिसका अंतिम भाग आईने अकबरी कहा जाता है। अकबरनामा का लेखक कौन है? तो दोस्तों अकबरनामा का लेखक जो है वो अबुल फजल है। और ये प्रश्न देखिए कई बार पूछा गया है कि अबुल फजल के द्वारा लिखी गई रचनाओं के नाम क्या हैं? तो सही उत्तर है अकबरनामा और आईने अकबरी, ये अबुल फजल की रचनाएं हैं। दोस्तों आईने अकबरी क्या है? तो सही उत्तर है आईने अकबरी जो है अकबर के साम्राज्य का सांख्यिकी दस्तावेज माना जाता है आईने अकबरी को। अगला प्रश्न आइए देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ अकबर कालीन नहीं है। देखिए अकबरनामा, तारीख बदायूनी, बादशाहनामा या तबकाते अकबरी। तो सही उत्तर है बादशाहनामा। दोस्तों ये अकबर कालीन ग्रंथ नहीं है क्योंकि बादशाहनामा की रचना अब्दुल हमीद लाहौरी ने किया था और इसमें शाहजहां के शासनकाल का इतिहास लिखा गया था। अगला प्रश्न है रज्मनामा फारसी अनुवाद है किसका? तो सही उत्तर है रज्मनामा महाभारत का फारसी अनुवाद है दोस्तों। और अगला प्रश्न है महाभारत को फारसी में अनुवादित कराकर किसने रज्मनामा नाम दिया था? तो सही उत्तर है अकबर। अकबर ने महाभारत का फारसी में अनुवाद कराया और इसको रज्मनामा नाम दिया था। अगला प्रश्न है अकबर की इच्छा के अनुसार किसने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? तो सही उत्तर है दोस्तों ये है अब्दुल कादिर बदायूनी। अब्दुल कादिर बदायूनी ने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था। अगला प्रश्न है रामायण का फारसी में अनुवाद किसने किया? तो आप जानते हैं अब्दुल कादिर बदायूनी। अगला प्रश्न है किस कृति को उसके फारसी अनुवादकों द्वारा रज्मनामा शीर्षक दिया गया? तो आप जानते हैं महाभारत को फारसी में रज्मनामा नाम से जाना जाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो सही उत्तर है अब्दुल कादिर बदायूनी ने। एक प्रश्न देखिए, अनवर ए सुहेली फारसी अनुवाद है किस ग्रंथ का? तो याद रखिएगा अनवर ए सुहेली ये पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है। और अकबर ने राजकवि फैजी की अध्यक्षता में अनुवाद विभाग की स्थापना की थी। सुल्तान हुसैन मिर्जा के शासनकाल में मुल्ला वाइज हुसैन ने अनवर ए सुहेली के नाम से और अकबर के काल में अबुल फजल ने आयर ए दानिश नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। अगला प्रश्न है, पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो सही उत्तर है अबुल फजल। अबुल फजल ने पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है आपका? अबुल फजल अकबरनामा, ये आपका सही है। बदायूनी आलमगीर नामा सही नहीं है। बाबर तुजके बाबरी और जहांगीर तुजके जहांगीरी। दोस्तों देखिए ये जो आलमगीर नामा है, आलमगीर नामा मिर्जा मोहम्मद काजिम की रचना है, न कि बदायूनी की। तो ये ऑप्शन बी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है आपको बताना है। अलबरूनी किताबुल हिंद, ये आपका सही है। फैजी अकबरनामा, ईश्वरदास नागर मीराते मुलुक, खाफी खां आलमगीर नामा, ये सही नहीं है। दोस्तों तहकीक ए हिंद या किताबुल हिंद की रचना अलबरूनी ने अरबी भाषा में किया था, ये सही है। इसके अलावा दोस्तों देखा जाए तो ये जो तीनों कथन हैं ये सही ढंग से सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, कौन मुगल बादशाह द्वारा नहीं लिखी गई है? ऑप्शन है तुजके बाबरी, हुमायूं नामा, तुजके जहांगीरी या रक्काते आलमगीरी। तो सही उत्तर है हुमायूं नामा। दोस्तों हुमायूं नामा की रचना हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने फारसी भाषा में किया था और तुजके बाबरी की रचना बाबर ने तुर्की में किया था। तुजके जहांगीरी जहांगीर की आत्मकथा है और रक्काते आलमगीरी की रचना किसने की थी ये स्पष्ट नहीं है। फतवा ए आलमगीरी एकमात्र पुस्तक है जिसे औरंगजेब ने लिखने का स्वयं आदेश दिया था और इसके अतिरिक्त वह किसी भी इतिहास लेखक के विरुद्ध था। दोस्तों अकबर के आग्रह पर गुलबदन बेगम ने अपने संस्मरणों को हुमायूं नामा में संग्रहित किया और फुतुहाते आलमगीरी नामक ग्रंथ ईश्वरदास ने लिखा था। भीमसेन ने फारसी भाषा में नुक्शा ए दिलकुशा नामक ग्रंथ लिखा था। अगला प्रश्न देखिए, हुमायूं नामा को किसने लिखा? तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। हुमायूं नामा की लेखक हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम थी। अगला प्रश्न है, सूची एक में दी गई पुस्तकों को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ देखिए, गुलशन ए इब्राहिमी मोहम्मद कलीम फरिश्ता की बुक है। देखिए, गुलशन ए इब्राहिमी मोहम्मद कलीम फरिश्ता, तारीख़ फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी, मुंतखब उल तवारीख अब्दुल कादिर बदायूनी, इसके अलावा अकबरनामा अबुल फजल। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा इस आधार पर ऑप्शन बी चार तीन दो एक।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है आपको बताना है। तो ये प्रश्न है दोस्तों, कौन सा युग्म सही है? देखिए, Marco Polo, Mahmud Ghazni, Sir Thomas Roe Aurangzeb, Father Anthony Monserrate Akbar और ट्रेवेर्नियर जहांगीर। तो दोस्तों इसमें फादर एंथनी मानसरेट ये एक ईसाई पादरी था जो अकबर के दरबार में आया था। शेष ये जो तीनों विकल्प हैं ये सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर देना है। तबकाते अकबरी, तब तबकाते अकबरी निजामुद्दीन बख्शी इनकी रचना है। तबकाते नासरी मिनहाजुद्दीन मिनहाज उल सिराज की रचना है। तारीख़ फिरोज शाही आप जानते हैं जियाउद्दीन बर्नी और तारीख़ अल्फी मुल्ला अहमद की रचना है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, आईने अकबरी का लेखक कौन है? तो उत्तर है दोस्तों अबुल फजल आईने अकबरी का लेखक है। अगला प्रश्न है, मुंतखब उल तवारीख पुस्तक के लेखक का क्या नाम है? तो सही उत्तर है मुंतखब उल तवारीख पुस्तक अब्दुल कादिर बदायूनी द्वारा लिखी गई थी और ये जहांगीर के काल में प्रकाशित हुई थी। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। रज्मनामा महाभारत का फारसी अनुवाद है। बदायूनी और अन्य लेखकों ने मिलकर रामायण का अनुवाद फारसी में किया था। सिंहासन बत्तीसी के फारसी अनुवाद नामा ए खिराद अफजा और कथा सरित सागर का बहर उल असमार नाम से बदायूनी ने किया। अकबर ने फैजी के अधीन एक अनुवाद विभाग की स्थापना की और फैजी जो है ये अबुल फजल का बड़ा भाई था। अगला प्रश्न है दोस्तों, वाक्याते बाबरी क्या है? तो सही उत्तर है वाक्याते बाबरी। दोस्तों ये जो है बाबरनामा नाम से चर्चित बाबर की आत्मकथा है, उसको वाक्याते बाबरी भी कहा जाता है। बाबर स्वयं अपनी मातृभाषा तुर्की और फारसी भाषा का उच्च कोटि का विद्वान था और उसने तुर्की भाषा में अपनी आत्मकथा तुज़ुक बाबरी, उसको बाबरनामा या वाक्याते बाबरी कहा जाता है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं दोस्तों। हुमायूं ने तुर्की भाषा में दीवान की रचना की। ख्वांदमीर ने हुमायूं नामा अथवा कानून हुमायूं की रचना की। हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने फारसी भाषा में हुमायूं नामा की रचना की और इस ग्रंथ में उसने आरोप लगाया कि बाबर की मृत्यु इब्राहिम लोदी की मां द्वारा जहर देने के कारण हुई थी। अगला प्रश्न है, तुज़ुक बाबरी और मसनवी साहित्यिक कृतियाँ किसकी थीं? तो सही उत्तर है दोस्तों बाबर की कृतियाँ हैं तुज़ुक बाबरी और मसनवी। अगला प्रश्न है, कलीलाह व दिमना किस ग्रंथ के अरबी रूपांतर हैं? तो सही उत्तर है दोस्तों पंचतंत्र। कलीलाह व दिमना ये पंचतंत्र का अरबी रूपांतरण है। अबुल फजल ने संस्कृत ग्रंथ पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद करके उसका नाम आयर ए दानिश रखा था।
अगला प्रश्न है, सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? तो सही उत्तर है दोस्तों ख्वाजा निजामुद्दीन। तबकात ए अकबरी ख्वाजा निजामुद्दीन की प्रसिद्ध कृति है। अगला प्रश्न है, तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? तो आप जानते हैं ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कौन मुरक्का ए दहली का लेखक था? तो सही उत्तर है दोस्तों गुलाम हुसैन तबातबाई। गुलाम हुसैन तबातबाई ये मुरक्का ए दहली का लेखक था और मध्यकालीन भारत के फारसी इतिहासकारों में तबातबाई बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो अहमद शाहनगर के निजामशाही सुल्तान की सेवा में कार्यरत था। अगला प्रश्न है, मध्यकालीन भारत का इतिहास लिखा गया है किस भाषा में? तो सही उत्तर है फारसी भाषा में। मध्यकालीन भारत का इतिहास फारसी भाषा में लिखा गया है। फारसी मुगलों की राजभाषा थी और राजकाज से संबंधित सभी कार्य फारसी में ही किए जाते थे। अगला प्रश्न आइए देखते हैं दोस्तों। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये निम्नांकित में से कौन सा ग्रंथ दारा शिकोह की रचना नहीं है? ऑप्शन देखिए, सिर्रे अकबर, मजमा अल बहरीन, समुद्र संगम या दराबनामा। तो सही उत्तर है दाराबनामा, ये दारा शिकोह की रचना नहीं है। सिर्रे अकबर उपनिषदों का फारसी अनुवाद है। मजम उल बहरीन दारा शिकोह की रचना है। इसका अर्थ हिंदी अर्थ होता है दो समुद्रों का मिलन। दोस्तों दारा शिकोह को लेनपोल ने लघु अकबर की संज्ञा दी है और वह सूफियों के कादरी सिलसिले से सर्वाधिक प्रभावित था। अगला प्रश्न है, कौन एक संस्कृत के विद्वानों की सहायता से दारा शिकोह द्वारा तैयार किए गए उपनिषदों के फारसी अनुवाद की प्रस्तुति है? तो सिर्र ए अकबर। सिर्र ए अकबर को महान रहस्य कहा जाता है दोस्तों। अगला प्रश्न है, दारा शिकोह के प्रश्रय में किस ग्रंथ का फारसी अनुवाद नहीं हुआ था? तो सही उत्तर है भगवत पुराण का, जबकि उपनिषद, भगवत गीता और योग वशिष्ठ का फारसी अनुवाद दारा शिकोह के प्रश्रय में इन संस्कृत कृतियों का हुआ था, जबकि दोस्तों भगवत पुराण का अनुवाद फारसी में नहीं हुआ था। अगला प्रश्न है, किसने उपनिषदों को फारसी में अनुदित कराने की पहल की थी? तो सही उत्तर है दारा शिकोह ने। दारा शिकोह ने सबसे पहले उपनिषदों को फारसी में अनुदित कराने की पहल की थी। अगला प्रश्न है, किस शासक के शासनकाल में उपनिषदों को फारसी भाषा में अनुवादित किया गया? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, शाहजहां। शाहजहां के शासनकाल में उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद दारा शिकोह के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, कौन वेदों का एक संकलन है? देखिए, जिज ए मोहम्मद शाही, मधुमालती, मजमा उल बहरीन या चंदायन। तो सही उत्तर है दोस्तों, देखिए मजमा उल बहरीन। दारा शिकोह की पुस्तक मजम उल बहरीन में वेदों का संकलन किया गया है और ये तुलनात्मक धर्म पर आधारित एक पुस्तक है।
दोस्तों यहाँ पर देखिए मजम उल बहरीन पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? तो सही उत्तर है दारा शिकोह। दोस्तों दारा शिकोह सूफियों के कादिरिया सिलसिला के मुल्ला शाह बदख्शी का शिष्य था। उसने तसव्वुफ पर मज्म उल बहरीन यानी दो महासागरों के मिलन नामक पुस्तक लिखी थी। अगला प्रश्न है, राजकुमार दारा शिकोह ने किसका फारसी में अनुवाद करवाया था? तो सही उत्तर है उपनिषदों का सिर ए अकबर, जिसका अर्थ महान रहस्य होता है, उस नाम से दारा शिकोह ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद करवाया था। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। देखिए पुस्तकें हैं और उनके लेखक। खुलास, खुलासत उल तवारीख, इसके लेखक दोस्तों सुजान राय हैं। लुब लुब उद तवारीख, इसके लेखक राय बिंद्रा हैं। फुतुहात ए आलमगिरी आप जानते हैं ईश्वरदास नागर के द्वारा, ईश्वरदास नागर द्वारा लिखी गई है। और नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन बुरहानपुरी की रचना है। तो इस आधार पर सही सुमेलन आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, चार तीन दो एक। अगला प्रश्न है, औरंगजेब के राज्यकाल में महत्वपूर्ण ग्रंथ फुतुहाते आलमगीरी किसके द्वारा लिखा गया था? तो ईश्वरदास के द्वारा ये फुतुहाते आलमगीरी लिखा गया था। आलमगीर नामा का लेखक कौन था दोस्तों? तो सही उत्तर है आलमगीर नामा का लेखक मिर्जा मोहम्मद काजिम था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, औरंगजेब ने अपनी विजयों को लिपिबद्ध करने के लिए किस हिंदू इतिहासकार को खोजा था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है ईश्वरदास नागर। औरंगजेब ने अपनी विजयों को लिपिबद्ध करने के लिए हिंदू इतिहासकार ईश्वरदास नागर को खोजा और ईश्वरदास नागर की फुतुहात ए आलमगीरी में औरंगजेब के चौंतीसवें साल तक के इतिहास का उल्लेख है। अगला प्रश्न है, भीमसेन की कृति नुस्खा ए दिलकुशा किसकी जानकारी का स्रोत है? तो ये दक्षिण में मुगल गतिविधियों का स्रोत है भीमसेन की कृति नुस्खा ए दिलकुशा। और नुस्खा ए दिलकुशा के औरंगजेब के शासनकाल के दक्षिण भारत की जानकारी मिलती है। ये है औरंगजेब के राज्यकाल में नुस्खा ए दिलकुशा पुस्तक किसने लिखा? तो ये दोस्तों भीमसेन की कृति है। और अगला प्रश्न है, मुगल काल में प्रचलित भाषाओं में कौन एक रेख्ता भाषा थी, इस भाषा का लोकप्रिय नाम क्या था? तो आपको बताना है कि मुगल काल में प्रचलित भाषाओं में एक रेख्ता थी, इस भाषा का प्रचलित नाम क्या था? तो सही उत्तर है दोस्तों रेख्ता भाषा जो है इसका प्रचलित उर्दू उर, नाम जो था ये उर्दू था। इसके अलावा दोस्तों उर्दू की चार लोकप्रिय उपभाषाएं थीं, याद कर लीजिए, दक्षिणी, पिंजारी, रेख्ता और आधुनिक या स्वदेशी उर्दू। और ये उर्दू जो थी ये दिल्ली क्षेत्र में बोली जाने वाली खड़ी बोली थी, इसलिए मुगल काल में प्रचलित रेख्ता जो है उर्दू का लोकप्रिय नाम था। दोस्तों एक और प्रश्न बनता है कि मुगल काल में हिंदू शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो सही उत्तर है नदिया।
दोस्तों, मुगल काल में हिंदू शिक्षा का प्रमुख केंद्र नदिया था। इसके अलावा नदिया, बनारस, मथुरा, इलाहाबाद, अयोध्या, मिथिला और श्रीनगर ये हिंदुओं के शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे। और मुगल काल में बंगाल का नदिया शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र बन गया था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने मुगलकालीन कला और साहित्य के, साहित्य से संबंधित जो परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में आपने अध्ययन किया। और ये प्रश्न आपके आगामी Tgt pgt, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर और NET-JRF इतिहास के दृष्टि से बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।